क्या आपने कभी अपना खुद का youtube channel शुरू करने और उससे पैसे कमाने के बारे में सोचा है? आज के डिजिटल युग में youtube अपने विशाल दर्शकों और महत्वपूर्ण कमाई की क्षमता के साथ एक मनोरंजन केंद्र के रूप में सर्वोच्च स्थान पर है, लेकिन यहाँ पेच है। सफलता सिर्फ रातों रात नहीं मिलती। इसके लिए एक स्पष्ट दृष्टि, एक उद्देश्य और संपूर्ण समर्पण की आवश्यकता होती है। YouTube केवल वीडियो अपलोड करने के बारे में नहीं है, बल्कि यह आपके अनूठे दृष्टिकोण को दुनिया के साथ साझा करने के बारे में है। इससे पहले कि हम अपना खुद का चैनल स्थापित करने के चरणों के बारे में जानें, आइए समझें कि YouTube क्या है और यह पैसे कमाने का इतना अच्छा मंच क्यों है। YouTube सिर्फ एक वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म नहीं है, यह एक समुदाय, एक बाजार और रचनात्मकता के लिए एक मंच है। मूल रूप से YouTube एक ऐसी वेबसाइट है जहां कोई भी अन्य लोगों के देखने, पसंद करने, टिप्पणी करने और साझा करने के लिए वीडियो अपलोड कर सकता है, लेकिन यह उससे कहीं अधिक है। YouTube वीडियो को रैंक करने और दर्शकों को सुझाव देने के लिए जटिल एल्गोरिदम का उपयोग करता है। ये एल्गोरिदम जुड़ाव को बढ़ावा देते हैं, जिसमें लाइक, कमेंट और शेयर शामिल हैं। यही कारण है कि अपने दर्शकों के साथ जुड़ना, टिप्पणियों का जवाब देना और अपने दर्शकों को अपने वीडियो को पसंद करने और साझा करने के लिए प्रोत्साहित करना बहुत महत्वपूर्ण है। याद रखें, YouTube केवल देखे जाने की संख्या के बारे में नहीं है, यह जुड़े हुए दर्शकों का एक समुदाय बनाने के बारे में है। आपके वीडियो में जितनी अधिक सहभागिता होगी, वे YouTube के एल्गोरिदम में उतनी ही ऊंची रैंक करेंगे, जिससे अधिक दृश्य, अधिक ग्राहक और अंततः अधिक राजस्व प्राप्त होगा। अब जब हम जानते हैं कि YouTube कैसे काम करता है, तो हम अपना खुद का चैनल स्थापित करना शुरू कर सकते हैं। YouTube channel स्थापित करना आसान और सीधा है। आइए सीधे इस प्रक्रिया में उतरें। सबसे पहले आपको एक गूगल खाते की आवश्यकता होगी। यदि आपके पास एक नहीं है तो चिंता की कोई बात नहीं, इसे बनाना पाए जितना सरल है। गूगल के होमपेज पर जाएं, ऊपरी दाएं कोने पर साइन इन पर क्लिक करें, फिर खाता बनाएं, संकेतों और वॉयला का पालन करें। अब आप गूगल परिवार का हिस्सा हैं। अपना गूगल खाता तैयार होने पर YouTube पर जाएं और साइन इन बटन पर क्लिक करें। आप अपने गूगल क्रेडेंशियल के साथ स्वचालित रूप से लॉग इन हो जाएंगे। इसके बाद ऊपरी दाएं कोने पर अपने प्रोफाइल चित्र पर क्लिक करें और एक चैनल बनाएं चुनें। निर्देशों का पालन करें और आपको अपना एक youtube channel मिल जाएगा। लेकिन हमने अभी तक काम पूरा नहीं किया है। एक खाली चैनल दर्शकों को आकर्षित नहीं करेगा। अब समय आ गया है कि आप अपने चैनल को कुछ व्यक्तित्व प्रदान करें। इसकी शुरुआत एक अद्वितीय और यादगार चैनल नाम चुनने से होती है। किसी ऐसी चीज के बारे में सोचें जो आपकी सामग्री का प्रतिनिधित्व करती हो और दर्शकों के लिए याद रखना आसान हो। इसके बाद आपको एक आकर्षक चैनल विवरण की आवश्यकता होगी।
यह आपके लिए दर्शकों को अपने चैनल के बारे में बताने का मौका है और वे आपकी सामग्री से क्या उम्मीद कर सकते हैं। इसे आकर्षक, जानकारीपूर्ण बनाएं और दर्शकों को आपका चैनल ढूंढने में मदद करने के लिए प्रासंगिक कीवर्ड शामिल करना न भूलें। इसके बाद चैनल आर्ट आता है। इसमें आपकी प्रोफाइल, चित्र और बैनर शामिल होते हैं। उन्हें आपके चैनल की थीम का मनोरम दृश्य प्रतिनिधित्व करने की आवश्यकता है। याद रखें, पहला प्रभाव मायने रखता है। यदि दर्शकों को वह पसंद आता है जो वे देखते हैं, तो अधिक संभावना है कि वे आपके साथ जुड़े रहेंगे और आपकी सामग्री का अन्वेषण करेंगे। अंत में अपने चैनल को अपने अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से लिंक करना न भूलें। यह आपकी दृश्यता बढ़ाने में मदद करता है और आपके दर्शकों को आपसे जुड़ने के लिए अतिरिक्त मंच प्रदान करता है। आखिर तुमने इसे हासिल कर ही लिया है। अब आप एक YouTube channel के गौरवान्वित मालिक हैं और अपनी सामग्री से दुनिया पर कब्जा करने के लिए तैयार हैं। याद रखें, आपका चैनल आपका ही विस्तार है। इसे अपने व्यक्तित्व, अपने जुनून और अपनी रचनात्मकता को प्रतिबिंबित करने दें। आपके चैनल की स्थापना के साथ सामग्री बनाना शुरू करने का समय आ गया है। YouTube पर सामग्री राजा है। यह वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म की दुनिया में सार्वभौमिक रूप से स्वीकृत सत्य है। आपकी सामग्री का मूल्य सीधे आपके चैनल की सहभागिता और विकास को प्रभावित करता है, लेकिन हम इतनी उच्च गुणवत्ता वाली आकर्षक सामग्री कैसे बनाते हैं? आइए इसे तोड़े। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण, उन वीडियो विचारों पर विचार मंथन करना महत्वपूर्ण है जो आपके दर्शकों को पसंद आए। इस बारे में सोचें कि आपकी रुचि किसमें है, आप किस चीज के प्रति जुनूनी हैं, आप किस चीज के जानकार हैं। याद रखें, वास्तविक उत्साह संक्रामक होता है और आसानी से दर्शकों के जुड़ाव में तब्दील हो सकता है। इसके बाद आपके वीडियो की स्क्रिप्टिंग गेम चेंजर हो सकती है। एक अच्छी तरह से लिखी गई स्क्रिप्ट आपके विचारों को व्यवस्थित रखने में मदद करती है और आपके संदेश की सुचारू डिलीवरी सुनिश्चित करती है। यह आपके वीडियो के लिए एक रोड मैप की तरह है जो शुरू से अंत तक आपका मार्गदर्शन करता है। हालांकि स्क्रिप्ट को अपनी स्वाभाविक सहजता तक सीमित न रहने दें, इसे संवादात्मक बनाए रखें और विज्ञापन कार्यों के लिए जगह छोड़ें। वे अक्सर आपके वीडियो में मानवीय स्पर्श जोड़ते हैं। एक बार जब आपके पास अपनी स्क्रिप्ट हो तो फिल्म बनाने का समय आ गया है। और क्या स्मार्टफोन शुरू करने के लिए आपको किसी फैंसी कैमरे की जरूरत नहीं है। प्राकृतिक रोशनी और शांत वातावरण के साथ एक अच्छा कैमरा अद्भुत काम कर सकता है। याद रखें, यह उपकरण के बारे में नहीं है, यह इस बारे में है कि आप इसका उपयोग कैसे करते हैं। लेकिन जादू वास्तव में संपादन प्रक्रिया में होता है। यह वह जगह है जहां आप अपने कच्चे फुटेज को एक सम्मोहक कहानी में बदल सकते हैं। गति को जीवंत बनाए रखने के लिए कट्स का उपयोग करें, मूड सेट करने के लिए संगीत जोड़ें और अतिरिक्त संदर्भ के लिए ग्राफिक्स या टेक्स्ट ओवरले शामिल करें। लेकिन ज्यादा संपादन से सावधान रहें क्योंकि यह आपके संदेश से ध्यान भटका सकता है। अंत में अपने वीडियो को कॉल टू एक्शन के साथ समाप्त करना हमेशा याद रखें। दर्शकों को लाइक, शेयर या सब्सक्राइब करने के लिए प्रोत्साहित करें। इससे न केवल जुड़ाव बढ़ता है, बल्कि आपके दर्शकों के साथ दीर्घकालिक संबंध बनाने में भी मदद मिलती है। आकर्षक सामग्री बनाना एक कठिन काम लग सकता है, लेकिन अभ्यास और धैर्य के साथ यह दूसरी प्रकृति बन जाती है। प्रयोग करते रहें, सीखते रहें और सबसे महत्वपूर्ण बात, सृजन करते रहें। अब जब आपके पास अपनी सामग्री है तो अधिकतम दृश्यता के लिए इसे अनुकूलित करने का समय आ गया है। आपके वीडियो को व्यापक दर्शकों तक पहुंचाने के लिए अनुकूलन महत्वपूर्ण है। तो आइए जानें कि आप एसईओ तकनीकों का उपयोग करके अपने वीडियो को कैसे अनुकूलित कर सकते हैं। एसईओ या खोज इंजन अनुकूलन आपके वीडियो को अधिक खोजने योग्य बनाने का एक तरीका है। यह आपके वीडियो शीर्षक, विवरण और टैग में सही कीवर्ड का उपयोग करने के बारे में है। ये कीवर्ड आपकी सामग्री के लिए प्रासंगिक होने चाहिए और आपके संभावित दर्शक क्या खोज रहे होंगे। लेकिन अनुकूलन यही नहीं रुकता। आपके थंबनेल की दृश्य अपील आपके वीडियो की दृश्यता को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ा सकती है। एक सम्मोहक थंबनेल एक फिल्म के पोस्टर की तरह होता है। यह दर्शकों को आकर्षित कर सकता है और उन्हें आपकी सामग्री की ओर आकर्षित कर सकता है। इसलिए ऐसे थंबनेल बनाना सुनिश्चित करें जो आपके वीडियो का सटीक रूप से प्रतिनिधित्व करें और दर्शकों का ध्यान आकर्षित करें। अब बात करते हैं राजस्व कमाने की। सबसे आम तरीकों में से एक विज्ञापनों के माध्यम से है। एक बार जब आपका चैनल YouTube की पात्रता आवश्यकताओं को पूरा कर लेता है तो आप विज्ञापनों के साथ अपने वीडियो से कमाई करना शुरू कर सकते हैं। इन्हें आपके वीडियो के पहले, उसके दौरान या बाद में प्रदर्शित किया जा सकता है और जब भी कोई दर्शक इन विज्ञापनों के साथ इंटरैक्ट करता है तो आप पैसे कमाते हैं। विज्ञापनों के अलावा प्रायोजन और व्यापारिक बिक्री भी आय उत्पन्न करने के बेहतरीन तरीके हैं। प्रायोजन में उन ब्रांडों के साथ साझेदारी करना शामिल है जो आपकी सामग्री के साथ संरेखित होते हैं, जबकि माल बेचने से आपके ब्रांड को बनाने और एक वफादार प्रशंसक आधार बनाने में मदद मिल सकती है। इन चरणों के साथ आप एक सफल YouTube channel बनाने और उससे पैसे कमाने की राह पर हैं।